हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम एक Water pump motor को तीन डिफरेंट डिफरेंट Place से Start Stop किस तरह किया जाता है सीखने वाले हैं। यदि हमारे पास कोई एक Water pump motor है और उसे हम तीन डिफरेंट डिफरेंट Place से Start Stop करना चाहते हैं और मोटर को जिस भी Place से स्टार्ट किया जाए उसका इलेक्ट्रिसिटी का बिल उसके एनर्जी मीटर में आ जाए, तो उसके लिए प्रॉपर connection किस तरह किया जाएगा। यदि मोटर को किसी एक Place से स्टार्ट किया जाता है और उस टाइम पे कोई सेकंड Place या थर्ड Place वाला उस मोटर को स्टार्ट करना चाहे तो उस कंडीशन में मोटर ने स्टार्ट नहीं होना चाहिए। That means हमारी जो मोटर है वो किसी भी एक Place से ही Start Stop हो सकती है और जब मोटर को रन किया जाएगा तो मोटर का जितना भी इलेक्ट्रिसिटी का बिल आना है वो उस एनर्जी मीटर में आ जाएगा। नॉर्मली आपके यहाँ कोई किराएदार रहता है और आप इस तरह से वहां पे सब मीटर कनेक्ट करते हैं तो इस कंडीशन में इस तरह से connection किया जा सकता है। देखिए हमारे पास ये फर्स्ट फ्लोर के लिए एक एनर्जी मीटर है, एक डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी है और ये हमारे पास कॉन्टेक्टर है। क्योंकि हमें मोटर को किसी भी एक ही Place से Start Stop करना है, इसके लिए हमें वहां पर Interlocking करना होगी। तो किस तरह मोटर को किसी भी एक Place से Start Stop किया जाता है हम सीख लेते हैं। देखिए सेकंड फ्लोर के लिए हमारे पास अरेंजमेंट बनाया गया है जिसमें हमने हर एक फ्लोर के लिए एक एनर्जी मीटर कनेक्ट किया है, एक एमसीबी कनेक्ट किया है और एक कॉन्टेक्टर कनेक्ट किया है। देखिए किस तरह इसकी वर्किंग होने वाली है हम समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल यदि मोटर को फर्स्ट फ्लोर से स्टार्ट किया गया है तो उस कंडीशन में यह कॉन्टेक्टर हमारा ऑपरेट होगा। देखिए कॉन्टेक्टर ऑपरेट हो चुका है और मोटर रन करेगी। इस टाइम पे यदि कोई सेकंड फ्लोर वाला या थर्ड फ्लोर वाला पर्सन मोटर को स्टार्ट करता है तो उस टाइम पे मोटर ने स्टार्ट नहीं होना चाहिए। यदि second floor and third floor से मोटर को स्टार्ट करना है तो सबसे पहले फर्स्ट फ्लोर से मोटर को स्टॉप करना होगा। देखिए फर्स्ट फ्लोर से मोटर स्टॉप हो चुकी है, अब सेकंड फ्लोर वाला मोटर को स्टार्ट कर सकता है। इस कंडीशन में यह कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा और motor first floor and third floor से स्टार्ट नहीं होगी। यदि किसी अदर फ्लोर वाले पर्सन को मोटर को स्टार्ट करना है तो सबसे पहले सेकंड फ्लोर वाले को स्टॉप करना होगी, तब थर्ड फ्लोर वाला मोटर को स्टार्ट कर सकता है। और मोटर के द्वारा जितना भी इलेक्ट्रिसिटी का बिल आएगा हर एक मीटर के आपको वहां पर एनर्जी मीटर में मिल जाएगा। चलिए connection की बात की जाए तो सबसे पहले हमने एनर्जी मीटर का connection कर लिया है और एनर्जी मीटर से सप्लाई हमारे डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी में आ चुकी है। चलिए पहले हम समझ लेते हैं। देखिए जो एनर्जी मीटर होता है उसमें फर्स्ट एंड सेकंड टर्मिनल में हमें इनपुट सप्लाई कनेक्ट करना होती है जो कि हमारे पोल से आती है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट में फेज, सेकंड में हमने Neutral कनेक्ट किया है। जो थर्ड टर्मिनल है यहाँ से Neutral आउटपुट हमें मिलेगा जिसे हमने डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी में कनेक्ट कर दिया है। जो फोर्थ टर्मिनल है, देखिए फोर्थ टर्मिनल में हमने फेस का आउटपुट लिया है जिसे हमने डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी में कनेक्ट कर दिया है। तीनों फ्लोर के लिए हमने सेम कनेक्शन डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी तक किया है। अब हम मोटर के लिए किस तरह power wiring and control wiring की जाएगी हम समझ लेते हैं। क्योंकि मोटर को Start Stop करने के लिए हम कॉन्टेक्टर का यूज कर रहे हैं, तो चलिए कॉन्टेक्टर के बारे में जान लेते हैं। देखिए ये इसके इनपुट टर्मिनल है जो कि पावर टर्मिनल से है, ये इसके आउटपुट टर्मिनल है जो कि T1, T2, T3 है। देखिए यहाँ से आउटपुट हमारी मोटर में जाता है और कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करने के लिए A1 and A2 में यहाँ पे 220 वोल्ट AC supply हमें यहाँ पे कनेक्ट करना होगी। That means phase and neutral यहाँ पर A1 and A2 में कनेक्ट करना होगी। ये इसके NC terminal है और यह इसका NO terminal है। देखिए किस तरह से प्रॉपर कनेक्शन किया जाएगा हम समझ लेते हैं। सबसे पहले पावर वायरिंग की बात की जाए, देखिए MCB से यहाँ से हमारा फेज कनेक्ट किया जाएगा। देखिए फेज को हम कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर Neutral कनेक्ट किया जाएगा। देखिए यहाँ पर Neutral हमने कनेक्ट किया है। यहाँ से कॉन्टेक्टर के पावर टर्मिनल में L1 में फेज को कनेक्ट किया है और L2 में Neutral कनेक्ट किया है। इसी तरह से हमें तीनों फ्लोर में कनेक्शन कर लेना है। देखिए हमने MCB से फेज और Neutral लेना है और इसे कॉन्टेक्टर में कनेक्ट कर देना है। काफी सिंपल है। देखिए पावर वायरिंग में इनपुट कनेक्शन हमें तीनों फ्लोर के लिए इसी तरह से करना है। देखिए सेकंड फ्लोर में इनपुट कनेक्शन हो चुका है, थर्ड फ्लोर में भी इसी तरह से हमने कनेक्शन अभी कर लिया है। देखिए थर्ड फ्लोर में भी इस तरह से सिंपल हमारा कनेक्शन हो चुका है। अब आउटपुट देखिए, जो फर्स्ट कॉन्टेक्टर का आउटपुट होगा उसे हमें सेकंड कॉन्टेक्टर के आउटपुट में कनेक्ट कर देना है और सेकंड कॉन्टेक्टर का जो आउटपुट होगा उसे हमें थर्ड कॉन्टेक्टर के आउटपुट में कनेक्ट करना है और वहां से मोटर में कनेक्ट कर देना है, ताकि कोई भी कॉन्टेक्टर ऑपरेट हो तो मोटर ने स्टार्ट होना चाहिए। देखिए फर्स्ट कॉन्टेक्टर के आउटपुट में फेज कनेक्ट किया है, सेकंड कॉन्टेक्टर के आउटपुट में फेज कनेक्ट किया है। यहां से फेज Neutral को second contactor and third contactor के आउटपुट में हमें कनेक्ट करना है और यहां से मोटर में भी कनेक्शन देना है। देखिए यहां से हम बल्ब का यूज कर रहे हैं, आप मोटर को भी यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर फेज के लिए तीन वायर लिया है, एक फर्स्ट फ्लोर का आउटपुट है जिसे हमें सेकंड फ्लोर में कनेक्ट करना है और एक मोटर का आउटपुट है। देखिए तीनों वायर्स को अच्छे से ट्विस्ट कर कर हमें कॉन्टेक्टर के आउटपुट में कनेक्ट कर देना है। मोटर को किसी भी फ्लोर से स्टार्ट किया जाएगा या कॉन्टेक्टर ऑपरेट होता है तभी हमारी मोटर स्टार्ट होगी। देखिए अब हमें यहाँ से Neutral के लिए कनेक्शन करना है। फर्स्ट फ्लोर का आउटपुट आया है, एक हमारे पास मोटर का आउटपुट का Neutral वायर है और एक थर्ड फ्लोर में जाएगा, उसके लिए कनेक्टर कनेक्ट किया है। देखिए इसे T2 में हमें कनेक्ट कर देना है। काफी सिंपल कनेक्शन है।
अब यहाँ से जो फेज और न्यूट्रल हमें मिला है, इसे जो थर्ड फ्लोर का कॉन्टेक्टर का आउटपुट है वहां पर कनेक्ट कर देना है। कोई भी कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा तो हमारी मोटर ने ऑपरेट होना चाहिए। देखिए, और एट ए टाइम हमारा एक ही कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा, इसके लिए हम Interlocking भी करने वाले हैं। देखिए, पावर वायरिंग हमारी कंप्लीट होती है। अब कंट्रोल वायरिंग किस तरह की जाएगी हम समझ लेते हैं। सबसे पहले कॉन्टेक्टर को ऑपरेट होने के लिए फेज और न्यूट्रल कनेक्ट करना है। तो देखिए, हम सबसे पहले न्यूट्रल का connection A1 terminal में कर लेते हैं। देखिए किस तरह से न्यूट्रल कनेक्शन होगा और किस तरह कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा। देखिए यहाँ पर हमारे पास फेज और न्यूट्रल आ रहा है, तो हम चाहे न्यूट्रल यहां से ले या फिर यहां से ले, हम पहले कॉन्टेक्टर में न्यूट्रल डायरेक्ट कनेक्ट कर लेते हैं। इसके लिए देखिए हम एक कनेक्टर का यूज कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे न्यूट्रल को हमें अच्छे से टाइट कर लेना है। देखिए न्यूट्रल के वायर को अच्छे से हमने टाइट कर लिया है और इसे हमें कॉन्टेक्टर के A1 terminal में कनेक्ट कर देना है, जिससे कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल डायरेक्ट मिल रहा है और जो फेज दिया जाएगा वो Interlocking के जरिए दिया जाएगा। देखिए इसी तरह से हमें तीनों कॉन्टेक्टर में न्यूट्रल का कनेक्शन डायरेक्ट कर लेना है। देखिए फर्स्ट फ्लोर में हो चुका है। इसी तरह से हमने तीनों फ्लोर में न्यूट्रल का कनेक्शन पहले डायरेक्ट कर लेते हैं, फिर किस तरह फेज वायरिंग की जाएगी हम समझ लेते हैं। देखिए तीनों फ्लोर के लिए हमने न्यूट्रल का कनेक्शन डायरेक्ट कर लिया है। अब फेज वायरिंग के लिए हमें यहाँ पर Interlocking करना होगी ताकि एट ए टाइम पे हमारा स्टार्टर या मोटर एक ही जगह से या एक ही Place से स्टार्ट की जा सके। तो इसके लिए हमें हर एक कॉन्टेक्टर का NC terminal use करना होगा ताकि जब कॉन्टेक्टर सेकंड कॉन्टेक्टर और थर्ड कॉन्टेक्टर स्टॉप रहे तब फर्स्ट मोटर ने ऑपरेट होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर MCB में हमने फर्स्ट फ्लोर के लिए हम पहले वायरिंग कर रहे हैं। तो फर्स्ट फ्लोर से देखिए MCB से फेज वायर हमने लिया है, इसे हमें सेकंड फ्लोर के कॉन्टेक्टर का जो NC terminal है NC में इनपुट में कनेक्ट कर देना है। जब यह कॉन्टेक्टर स्टॉप रहेगा तब यह सप्लाई पास होगी। अब यहां से देखिए NC के आउटपुट से हमें एक वायर कनेक्ट कर लेना है। जब यह कॉन्टेक्टर स्टॉप रहेगा तभी ये सप्लाई NC से पास होगी। ये काफी इंपॉर्टेंट है Interlocking करने के लिए। देखिए हमें Interlocking कर लेना है। देखिए यहाँ पे वायर को अच्छे से हमें टाइट करना है। अब देखिए इसे ले जाकर हमारे पास जो थर्ड कॉन्टेक्टर का NC है इसे भी यूज कर लेना है। फर्स्ट कॉन्टेक्टर तभी ऑपरेट होगा जब सेकंड और थर्ड स्टॉप रहेगा। अब NC के आउटपुट में हमने एक कनेक्टर कनेक्ट किया है।
और इससे हमें फर्स्ट कॉन्टेक्टर की कॉइल A2 में कनेक्ट कर देना है, जिससे हमारा फर्स्ट कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा। देखिए यहाँ पर हमें कनेक्ट कर देना है। देखिए हमारा फर्स्ट कॉन्टेक्टर तभी ऑपरेट होगा जब सेकंड और थर्ड स्टॉप रहेगा। देखिए इसकी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब सेकंड के लिए भी हमें सेम कनेक्शन करना है। Neutral हमारा देखिए कनेक्शन हमने डायरेक्ट किया है। अब देखिए सेकंड कॉन्टेक्टर के लिए वायरिंग किस तरह की जाएगी हम समझ लेते हैं। यहाँ से फेज वायर हम कनेक्ट करते हैं, उसे थर्ड कॉन्टेक्टर के एनसी और फर्स्ट कॉन्टेक्टर के एनसी से होता हुआ सेकंड को ऑपरेट करना है। इसके लिए हमें एक्स्ट्रा एनसी की रिक्वायरमेंट होगी, तो आपको इस तरह से एड ऑन ब्लॉक कनेक्ट करना होगा। यदि आपके कॉन्टेक्टर में एनसी नहीं है तो आपको इस तरह से दो एनसी की ज़रूरत होगी, बट हमारे कॉन्टेक्टर में एक एक एनसी दिया गया है, इसके लिए हमें सिंगल एनसी की रिक्वायरमेंट है। देखिए हमारे पास आप इस तरह से सिंगल एनसी के लिए एक एड ऑन ब्लॉक कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए हमारे पास कॉन्टेक्टर में क्योंकि एक एनसी दिया गया है इसलिए हम सिंगल एड ऑन ब्लॉक का यूज कर रहे हैं। आप चाहे तो इस double NC add on block का भी यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे इसे फिट करने के लिए सबसे पहले लॉक को आपको दबाना होगा और इस तरह से इसे फिट किया जाएगा। इसी तरह से देखिए आपको इस एड ऑन ब्लॉक को भी कॉन्टेक्टर में फिट कर लेना है और आपको इस तरह से दबा के पहले चेक कर लेना है आपका add on block proper fit हुआ है या नहीं। चलिए वायरिंग की बात की जाए तो देखिए यहाँ से फेज वायर हमने लिया है। देखिए फेज वायर सेकंड फ्लोर के लिए हम वायरिंग कर रहे हैं। इस फेज वायर को ले जाकर थर्ड जो कॉन्टेक्टर है, थर्ड कॉन्टेक्टर का एनसी यूज करना है। देखिए एड ऑन ब्लॉक में जो एनसी दिया गया है इसका हमें यूज करना है। इसके एनसी के आउटपुट से देखिए इसका एनसी का जो आउटपुट होगा उसे हमें फर्स्ट फ्लोर के एनसी में लेकर जाना है। देखिए फर्स्ट फ्लोर के एनसी में हम कनेक्ट कर लेते हैं। सेकंड फ्लोर से मोटर या कॉन्टेक्टर तभी ऑपरेट होगी जब first floor and third floor से स्टॉप हो। देखिए यहां से इसके एनसी से ले जाकर हमें सेकंड फ्लोर के लिए जो कॉन्टेक्टर इसके A2 में कनेक्ट कर देना है। देखिए यहां पर हमें कनेक्ट कर देना है। तो सेकंड फ्लोर के लिए कॉन्टेक्टर की भी Interlocking हमारी यहां पर कंप्लीट होती है। अब सेम कनेक्शन हमें थर्ड फ्लोर के लिए कर लेना है। देखिए थर्ड फ्लोर से हमें फेज वायर लेना है और इस कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करना है। बट थर्ड फ्लोर से कॉन्टेक्टर तभी ऑपरेट होगा जब first floor and second floor से स्टॉप होगा। देखिए यहां से हम फेज वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्शन को आप अच्छे से टाइट कीजिए, कहीं भी लूजिंग नहीं होना चाहिए। देखिए अब चूंकि हमें एक ही एनसी की रिक्वायरमेंट है क्योंकि एक हमारे कॉन्टेक्टर में दिया गया है, तो हम इस एड ऑन ब्लॉक को कनेक्ट कर लेते हैं। इसे हमें सेकंड फ्लोर के एनसी से होता हुआ, फर्स्ट फ्लोर के एनसी से होता हुआ थर्ड कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करना है। देखिए सेकंड के एनसी से एक कनेक्टर हमें कनेक्ट करना है।
चलिए यहाँ पर एक कनेक्टर कनेक्ट कर लिया है। इसे हमने फर्स्ट फ्लोर के लिए जो एनसी दिया गया है यहाँ पर कनेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पर एनसी में हमें कनेक्ट कर लेना है क्योंकि एक एनसी हमारे पास कॉन्टेक्टर में दिया गया है। यदि आपके पास कॉन्टेक्टर में एनसी नहीं दिया गया हो तो आपको दो एनसी की रिक्वायरमेंट होगी। उस कंडीशन में आपको दो एनसी वाला एडन ब्लॉक कनेक्ट करना होगा और उसका जो आउटपुट होगा उसे हमें थर्ड कॉन्टेक्टर की कॉइल में कनेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास first, second and third floor के लिए कंट्रोल वायरिंग कंप्लीट होती है। अब यदि आप हर फ्लोर के लिए एक इंडिकेटर कनेक्ट करना चाहें तो इंडिकेटर भी कनेक्ट कर सकते हैं, ताकि जिस भी फ्लोर से हमारी मोटर को स्टार्ट किया गया है वहां पर यदि कॉन्टेक्टर ऑपरेट होता है तो इंडिकेटर ने भी ऑपरेट होना चाहिए, जिससे हमें पता चल जाएगा हमारी मोटर स्टार्ट हुई है या नहीं। सपोज हमारे पास फर्स्ट फ्लोर से मोटर रन कर रही है, उस कंडीशन में सेकंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर वाला मोटर को स्टार्ट करता है तो उसकी एमसीबी तो स्टार्ट हो जाएगी बट इंडिकेटर ग्लो नहीं होगा, जिससे उसे पता चल जाएगा मोटर ऑन नहीं हुई है। तो देखिए इंडिकेटर का जो कनेक्शन है सिंपल है, हमारे पास कॉन्टेक्टर की कॉइल से Neutral हमें कनेक्ट कर देना है और कॉन्टेक्टर के फेस से A2 से यहाँ पर फेस कनेक्ट कर देना है। एक बार फिर से कॉन्टेक्टर के A1 से Neutral दे देना है और A2 से फेस कनेक्ट कर देना है। काफी सिंपल है। यदि कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा तभी हमारा इंडिकेटर ग्लो करेगा। देखिए इसे भी हमें कॉन्टेक्टर के A1 से Neutral और फेस A2 से कनेक्ट करना है। देखिए तीनों इंडिकेटर का कनेक्शन हमें इसी तरह से कर लेना है। यदि हमने MCB on किया है तो यदि कॉन्टेक्टर ऑपरेट होता है तभी हमारा इंडिकेटर ग्लो करेगा और हमें पता चलेगा हमारी मोटर रन कर रही है या नहीं। देखिए कनेक्शन हो चुका है। फर्स्ट फ्लोर से मोटर को ऑन किया तो देखिए फर्स्ट फ्लोर का इंडिकेटर ग्लो कर रहा है और मोटर स्टार्ट हो चुकी है। देखिए अब सेकंड फ्लोर से स्टार्ट किया जाएगा तो इंडिकेटर ग्लो नहीं कर रहा है। थर्ड फ्लोर से भी हम देख लेते हैं, देखिए इंडिकेटर ग्लो नहीं कर रहा है। That means हमारी जो मोटर है ओनली एक टाइम एक ही Place से स्टार्ट होगी। देखिए इसे हम स्टॉप कर लेते हैं। सेकंड फ्लोर से यदि स्टार्ट किया जाता है तो सेकंड फ्लोर का इंडिकेटर ग्लो हुआ है, मोटर स्टार्ट हो चुकी है। उस टाइम पे देखिए थर्ड फ्लोर से और फर्स्ट फ्लोर से हमारी मोटर स्टार्ट नहीं होगी। सबसे पहले देखिए अब हम थर्ड फ्लोर से भी एक बार चेक कर लेते हैं। थर्ड फ्लोर से स्टार्ट किया, इंडिकेटर ग्लो कर रहा है और मोटर ऑन हो चुकी है। इस कंडीशन में सेकंड एंड फर्स्ट से मोटर स्टार्ट नहीं होगी। तो इस तरह से आप काफी आसानी से एक मोटर को तीन Place Start Stop कर सकते हैं। देखिए यदि फर्स्ट फ्लोर से मोटर को स्टार्ट किया गया है तो देखिए मोटर रन कर रही है, सेकंड Place से स्टार्ट नहीं हुई है। अब चूंकि सेकंड Place वाले की एमसीबी ऑन है, यदि फर्स्ट फ्लोर वाला एमसीबी को ऑफ करता है, देखिए फर्स्ट फ्लोर वाला एमसीबी को स्टॉप करता है तो अभी सेकंड फ्लोर से स्टॉप है। जैसे ही फर्स्ट फ्लोर से स्टॉप की जाएगी सेकंड फ्लोर वाले की ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी, देख सकते हैं आप। That means देखिए यहां से सेकंड फ्लोर की स्टार्ट हो चुकी है। अब यदि थर्ड फ्लोर वाला स्टार्ट करता है तो एमसीबी ऑन हो चुकी है पर मोटर रन नहीं कर रही है।
देखिए जैसे सेकंड फ्लोर वाला स्टॉप करता है, थर्ड फ्लोर वाले की ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती है। सो इस तरह आप एक Water pump motor को तीन डिफरेंट डिफरेंट Place से Start Stop कर सकते हैं और एट अ टाइम हमारी मोटर किसी भी एक ही Place से स्टार्ट होगी, क्योंकि हमने इसमें Interlocking किया है और मोटर के द्वारा जितना भी इलेक्ट्रिसिटी का बिल आएगा उसके एनर्जी मीटर में आ जाएगा। सो अब आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर पूछे, कोई डाउट हो तो कमेंट्स में जरूर पूछे। सो आज के लिए इतना ही, thanks friends.